नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार खेल व शिक्षा की जानकारी के लिए बना हुआ हूँ आपके साथ। भाई हमारी क्वेश्चन सीरीज है जो आपकी आगामी परीक्षाएं हैं, यूपीएलटी ग्रेड, यूकेएलटी ग्रेड और dsssb को मेन फोकस में रख के बना रहा हूँ, और अदर स्टेट की भी जितनी परीक्षाएं हैं उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं टेस्ट सीरीज नंबर बयालीस। निम्नलिखित में से कौन सा वार्म अप का सक्रिय रूप है? Diathermy, calisthenics, hot water shower, oil massage. Diathermy है, ये क्या है भाई? एक प्रकार की सिकाई है। ये क्या है? एक प्रकार की सिकाई है। और जो कैलिस्थेनिक्स हैं वो क्या है? मुक्त हस्त व्यायाम है। Hot water shower, oil massage. तो भाई डायथर्मी भी कैसी होगी? नहीं होगा, पैसिव होगी। और हॉट वाटर शावर भी पैसिव और ऑयल मसाज भी। तो इसका राइट आंसर है कैलिस्थेनिक्स। कैलिस्थेनिक्स क्या है भाई? मुक्त हस्त गतिविधियाँ, मुक्त हस्त गतिविधियाँ, फ्री हैंड एक्टिविटी कैलिस्थेनिक्स हैं और ये वार्म अप के लिए एक सक्रिय रूप में अपनाई जा सकती है। आगे चलते हैं। और ऑयल मसाज, मसाज का जन्म कहाँ हुआ भाई? स्वीडन में। पेन हेनरिक लिंग को इसका जन्मदाता माना जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों। जंपिंग जैक की तरह दोनों साइड में बाहों को ऊपर उठाना क्या कहलाता है? जैसे पीटी में करते हैं या ऊपर पूरा हाथ करते हैं तो क्या कहलाता है? गति से है क्वेश्चन, कौन जोड़ों की गति, रोटेशन, रोटेशन होता है घूमना भाई। अबडक्शन बाँ का दूर जाना। आपको बताना है सरकमडेशन क्या होता है, सरकमडेशन क्या होता है? तो भाई कोई भी जो गति है उसमें शरीर की मध्य लाइन से आपकी बाहें या पैर दूर जाएंगे तो क्या कहलाएगा? अबडक्शन। अडक्शन नज़दीक आना। आपको बताना सरकमडेशन क्या है। ये छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए, आसान क्वेश्चन है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, ये कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन है भाई। पहले तो रिसर्च और जो कंप्यूटर था वो टीजीटी के सिलेबस में नहीं था, लेकिन भाई अब ये नहीं कह सकते हम रिसर्च नहीं है, क्योंकि रिसर्च है जो वो अब बीपीएड के सिलेबस में शामिल कर दी गई। हार्ड डिस्क किस डिस्क ड्राइवर्स किस प्रकार के स्टोर स्टोरेज समझे जाते हैं? फ्लैश, स्थिर, अस्थाई, इनमें से कोई नहीं। कोई भी भाई हार्ड डिस्क है उसमें कैसा कंप्यूटर का जो जनक है वो है चार्ल्स बेबेज, और माउस का आविष्कार किया डगलस ने। और कंप्यूटर का जन्मदाता कौन है भाई? चार्ल्स बेबेज। और इसमें हार्ड डिस्क में कैसे स्टोरेज होते हैं? स्थिर। ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों।
शारीरिक शिक्षण कार्यक्रम किसके लिए होता है? Adapted adapted physical education programme किसके लिए होता है? खिलाड़ियों के लिए, शारीरिक और बौद्धिक विकलांगों के लिए, जनजाति व पिछड़ी जाति वर्गों के लिए, घायल और गंभीर रूप से बीमार व्यक्ति। तो भाई ये रूपांतरित कार्यक्रम भी कह सकते हैं इसे, रूपांतरित रूपांतरित कार्यक्रम, रूपांतरित शिक्षा भी किसके लिए होती है ये भी आपको याद रखना भाई। रूपांतरित शिक्षा और जो रूपांतरित कार्यक्रम है वो किसके लिए होता है? उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए, जनजाति वर्गों के लिए, घायल रूप घायल और गंभीर रूप से बीमारी और शारीरिक बौद्धिक विकलांगों के लिए। तो रूपांतरित शिक्षा जो रूपांतरित कार्यक्रम है, अनुकूलित शारीरिक कार्यक्रम शारीरिक और बौद्धिक रूप से विकलांग बच्चों के लिए। शारीरिक विकलांगों के लिए कौन से ओलंपिक होते हैं भाई? शारीरिक रूप से विकलांगों के लिए होते हैं भाई पैरा ओलंपिक, और जो मानसिक रूप से विकलांग हैं उनके लिए स्पेशल ओलंपिक। आगे चलते हैं दोस्तों। बॉडी कंपोजिशन के लिए ज़्यादातर प्रयोग में लाया जाना वाला ऑब्जेक्टिव मेथड है weighing under water, skin fold caliper, soft tissue x-ray, ultrasound. Ultrasound में भाई पेट की जो अंदरूनी बीमारियां हैं उनको चेक किया जाता है। एक्सरे से भाई कोई भंग वगैरह वो चेक होता है। तो भाई अब है skin fold caliper. Body composition का सबसे ज़्यादातर प्रयोग में लाए जाने वाला जो मेथड है वो है स्किन फोल्ड क्लिपर। इससे क्या मापा जाता है? शरीर की वसा। शरीर की वसा मापी जाती है स्किन फोल्ड क्लिपर से। पुरुषों में तीन जगह से मापा जाता है भाई, उदर यानी कि पेट, बाहु, बाहा और छाती से, और महिलाओं के लिए पेट और बाह से। ठीक है भाई, आपको ये याद रखना, महिलाओं के लिए दो जगह से मापा जाता है स्किन फोल्ड क्लिपर से। आपको याद रखना, बहुत बार क्वेश्चन आया dsssb में, अदर एग्जाम में भी बहुत बार क्वेश्चन आया। आगे चलते हैं दोस्तों। फीफा का मुख्यालय कहाँ है? फीफा क्या है भाई? फीफा फुटबॉल की सर्वोच्च संस्था है, फुटबॉल की। 1904 में इसकी स्थापना हुई। कब भाई? 1904 में। और विश्व का सबसे लोकप्रिय खेल फुटबॉल है। और फुट फीफा का मुख्यालय कहाँ? लुजियाने स्विट्जरलैंड में। यहाँ पर किसका मुख्यालय है भाई? यहाँ पर ओलंपिक समिति का, आईओसी का, और पेरिस में, बर्लिन में और ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड की जो राजधानी है वो है बर्न। स्विट्जरलैंड में एक भी खनिज नहीं पाया जाता, यूरोप का ये देश है, धरती का स्वर्ग भी इसे कहते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों।
एक पॉइंट अस्सी मानक किसकी ऊंचाई होती है? खो खो के पोल्स की, फुटबॉल के कॉर्नर फ्लैग की, वॉलीबॉल में एंटीना की, क्रिकेट में स्टंप की। तो भाई क्रिकेट में स्टंप की होती है अट्ठाईस इंच, वॉलीबॉल में एंटीना की ऊंचाई आप एक पॉइंट अस्सी, ये इसका राइट आंसर है। आपको याद रखना है वॉलीबॉल में एंटीना की ऊंचाई। आगे चलते हैं दोस्तों, किसको खेल सिद्धांत के रूप में नहीं जाना जाता? किसको खेल सिद्धांत के रूप में नहीं जाना जाता? अनुभव का सिद्धांत, अतिरिक्त ऊर्जा का सिद्धांत, प्रत्याशा का सिद्धांत, खेली जीवन का। खेली जीवन का सिद्धांत दिया भाई जॉन डीवी ने, जॉन डीवी ने। अतिरिक्त ऊर्जा का हर्बर्ट स्पेंसर और शिलर ने। आपको याद रखना है भाई, अतिरिक्त ऊर्जा का सिद्धांत हर्बर्ट स्पेंसर और शिलर, और खेली जीवन का सिद्धांत किसने दिया? जॉन डीवी ने। तो इनमें से कौन सा प्रत्याशा का भी सिद्धांत होता है और लेकिन अनुभव का कोई सिद्धांत खेल में नहीं अपनाया जाता, ये इसका राइट आंसर है। और खेली जीवन का सिद्धांत किसने दिया? जॉन डीवी ने। और अतिरिक्त ऊर्जा का हर्बर्ट स्पेंसर तथा शिलर ने। और जो जॉन डीवी थे और कील पैट्रिक, उन्हें प्रयोग प्रैग्मेटिज्म का जनक भी माना जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों, तैरने के लिए किए जाने वाले उत्प्लावन सिद्धांत को प्रतिपादित किया। तैरने के लिए जो जाने वाले उत्प्लावन सिद्धांत को प्रतिपादित किया। Principle of buoyancy used swimming established by Isaac Newton. Newton ने क्या दिया? वह गति के नियम दिए अपनी, और जो भौतिकी का जनक है वो भी न्यूटन को माना जाता है। और न्यूटन ने अपने गति के नियम प्रिंसिपिया नामक पुस्तक में दिए। अरस्तु कौन थे भी? पॉलिटिक्स के जनक थे अरस्तु, पॉलिटिक्स के जनक। और सिकंदर के मान थे, जो सिकंदर जो राजा विश्व विजेता बनना चाहता था उसके गुरु थे अरस्तु। और पॉलिटिक्स नामक इन्हें पुस्तक लिखी। और जीव विज्ञान का भी जनक, बायोलॉजी का जनक भी अरस्तु को ही माना जाता है। लियोनार्डो दा विंची कौन थे? लियोनार्डो दा विंची एक बहुत ही बड़े चित्रकार थे। चौथा है आर्किमिडीज। तो ये उत्प्लावन का सिद्धांत किसने दिया भाई? आर्किमिडीज ने। ये इसका राइट आंसर है, आपको ये याद रखना है। आइजैक न्यूटन ने गति के नियम दिए प्रिंसिपिया नामक पुस्तक में। पहला नियम है जड़त्व का, जो अगर किसी वस्तु पर बाहरी फोर्स नहीं लगाया जाता तो वो गतिमान नहीं होती। दूसरा नियम है त्वरण का या संवेग का, किसी संवेग वाली वस्तु में ये जो गतिमान वस्तु को बाहरी बल के बिना नहीं रोका जा सकता। तीसरा कर क्रिया की प्रतिक्रिया का, आप किसी भी जैसे वस्तु को कोई गेंद फेंकते हैं दीवार पर, वो उसी फोर्स से वापस आती है। अरस्तु पॉलिटिक्स के जनक और जीव विज्ञान के जनक और प्लेटो के शिष्य थे, यूनान से संबंध रखने वाले महान दार्शनिक। Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci एक महान चित्रकार थे भाई, आपको ये याद रखना। आर्किमिडीज का ने दिया भाई तैरने का सिद्धांत। आगे चलते हैं दोस्तों। अब्राहम मास्लो ने दिया मानव शरीर रचना विज्ञान में योगदान दिया भाई, एनाटॉमी में, अभिप्रेरणात्मक मनोविज्ञान में, शरीर गति विज्ञान में यानी किंसियोलॉजी। किंसियोलॉजी का जनक भी अरस्तु को माना जाता है खेल संगठन में। तो भाई आप अपना आंसर लगा लीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है भाई अभिप्रेरणात्मक मनोविज्ञान में। इन्होंने चार बेसिक नीड बताई भाई, क्या क्या? भूख, प्यास, नींद और सेक्स, ये चार नीड बताई भाई। मानवतावादी सिद्धांत भी मास्लो ने दिया। मनुष्य को शुरू में क्या होती है, इन चारों चीज़ों की आवश्यकता होती है, शरीर की आवश्यकता, भूख, प्यास, नींद, काम। तो इसके बाद आदमी ने की भूख भी पूरी होगी, प्यास भी और नींद भी और सेक्स भी पूरा होगा। उसके बाद क्या होगा भाई, सुरक्षा की आवश्यकता। आज का भोजन कर लिया, कल के लिए होना चाहिए। जैसे हम जुड़े रहते हैं भी कल को अपने को सिक्योर करने के लिए, उसके बाद वो भी सिक्योर हो गया। फिर आदमी चाहता है उसे स्नेह की आवश्यकता कि भी उसे कोई प्यार करने वाला भी हो, प्यार करने वाला भी मिल गया। उसके बाद फिर क्या होगी, सम्मान की आवश्यकता। भाई सब सम्मान करें, तेरा सबसे ऊपर हो। भाई मुख्यमंत्री बन गया तो सोचेगा प्रधानमंत्री बन जाए, और ऊपर सोचेगा फिर भाई। उसके बाद अंत में क्या है, आत्मसिद्धि, परमात्मा का ही नाम भाई सत्य है। ये आप कहीं भी पहुंच जाओ, ये मानव जीवन का जो चरण है, मानवतावादी सिद्धांत है, ये बिल्कुल सटीक दिया था उस टाइम पर अब्राहम मास्लो ने। भाई शरीर की आवश्यकता, सुरक्षा की आवश्यकता, स्नेह की आवश्यकता, सम्मान की आवश्यकता और अंत में है आत्मसिद्धि। आपको याद रखना, मैंने वीडियो में भी बता रखा है। और भाई प्राथमिक प्रेरक नहीं है, जैसे ये तीन दे दिए भाई, भूख, नींद, सेक्स और स्नेह दे दिया। स्नेह प्रेम प्राथमिक प्रेरक नहीं है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया। आगे चलते हैं दोस्तों।
ऊंची कूद, ऊंची कूद में भाई कौन कौन से स्टाइल होते हैं? Caesar style, Fosbury flop style, ये ऊंची कूद में होते हैं। और भाई जो डिक फॉसबरी ने उन्नीस सौ अड़सठ के यूएसए के खिलाड़ी थे, उन्नीस सौ अड़सठ के मैक्सिको ओलंपिक में फॉसबरी फ्लॉप ईजाद की थी। और ऊंची कूद का जो लैंडिंग पीठ है वो पाँच गुणा चार है, आपको ये याद रखना। पहले पाँच तीन था पुरानी उसमें, अब पाँच गुणा चार है। और चार पॉइंट दो इसकी जो बार है उसकी लंबाई होती है, और जो पोल वाल्ट की है उसकी इससे थोड़ी ज़्यादा होती है। ऊंची कूद में कितने पैरों से टेक ऑफ लेगा? अगर दोनों एक से, दो से, दोनों से, दो से लेगा तो भाई जंप को फाउल करार दिया जाएगा। तो ऊंची कूद में एक पैर से ही प्रतिभागी को टेक ऑफ लेना पड़ेगा। ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। प्रयोग व अनुप्रयोग का नियम का प्रस्ताव किस विज्ञान से है? भौतिक विज्ञान से। भौतिकी का जनक मैं आपको बता चुका हूँ कौन है भाई? Isaac Newton. न्यूटन भौतिकी के जनक हैं। केमिस्ट्री का लेवोजियर, लेवोजियर। मनोविज्ञान का विलियम वुंट। साइकोलॉजी का जनक कौन है भाई? विलियम वुंट। अठारह सौ उनासी में लिप्जिंग शहर में जर्मनी के इन्होंने प्रथम प्रयोगशाला स्थापित की। खेल मनोविज्ञान का जनक है कॉलमैन ग्रिफिथ, और खेल मनोविज्ञान की प्रथम लेबोरेटरी कार्ल डीम ने स्थापित की थी भाई। रसायन विज्ञान का लेवोजियर, और भाई जीव विज्ञान के जनक कौन है? अरस्तु, आपको बताया था भाई। और पॉलिटिक्स के भी जनक अरस्तु हैं। जीव विज्ञान का जनक कौन है? अरस्तु। और भौतिक विज्ञान, भौतिकी का जनक कौन है भाई? Isaac Newton. तो प्रयोग व अनुप्रयोग का नियम का प्रस्ताव किस विज्ञान ने दिया? तो इसका जो राइट आंसर है यह है जीव विज्ञान है, बायोलॉजी। आपको ये याद रखना है। मनोविज्ञान का जनक मैंने आपको बता दिया विलियम वुंट। रसायन विज्ञान का जनक केमिस्ट, इस रसायन विज्ञान का जनक कौन है भाई? लेवोजियर। आपको ये याद रखना। और भौतिकी का भाई जनक कौन है? Isaac Newton. आपको ये याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों। भाई एक क्वेश्चन से रिलेटेड जितना मुझे पता होता है मैं उसके बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बताने की कोशिश करता हूँ। आगे चलते हैं दोस्तों। भाई ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, ये क्वेश्चन करा चुका हूँ मैं दो तीन बार, आपको इसका राइट आंसर बताना है। भाई टोड मेमोरियल ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? दो तीन क्वेश्चन आप कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा किया करो ताकि भाई मैं भी पता लगे मुझे भी आप कितने एक्टिव हो और जो मैंने पढ़ा है उसमें से आपने कितना सीखा है। टोड मेमोरियल ट्रॉफी किससे है? क्रिकेट से, बास्केटबॉल से, फुटबॉल से, हॉकी से। तो आपको बताना है टोड मेमोरियल ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, ये आपको कमेंट में जवाब देना। और मैंने दो तीन वीडियो में ये क्वेश्चन करा चुका हूँ। आगे चलते हैं दोस्तों।
निम्नलिखित में से कौन सी एरोबिक एक्सरसाइज नहीं है? भाई रिदमिक एक्सरसाइज बिल्कुल एरोबिक है, कैलिस्थेनिक एरोबिक है। कैलिस्थेनिक्स क्या है भाई? रिदमिक एक्सरसाइज में क्या आ गया? लेजियम, डंबल और डांस वगैरह आ गए रिदमिक में एक्सरसाइज में। और साइकिलिंग, साइकिलिंग भाई एरोबिक भी है, अगर आप आराम से चलाओगे तो, और फास्ट चलाओगे तो अनएरोबिक भी है, ये भी याद रखना आपको। कैलिस्थेनिक्स क्या है? मुक्त अस्तमुक्त गतिविधियां, फ्री एंड एक्टिविटी हैं और इनमें ऑक्सीजन का ब्रेकडाउन होता है, ये एरोबिक एक्सरसाइज है। योगा, योगा भाई ये इसका जो राइट आंसर है योगा। योग का जनक महर्षि पतंजलि, योग सूत्र नामक पुस्तक की रचना की, पुष्यमित्र शुंग के दरबार में थे। योग के आठ चरण बताए, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, छह शुद्धि क्रियाएं हैं भाई। और जो योग में जो बंध लगाए जाते हैं वो तो बिल्कुल ही उसमें सांस को रोका जाता है, जैसे गले में है भाई बंद लगाया जाता है, पेट में बंद लगाया जाता है, उड़ियन बंद, जालंधर बंद और मूल बंद, तीन प्रकार के बंद हैं। और इसमें भाई योगा के बहुत से जो प्राणायाम वगैरह हैं उनमें ऑक्सीजन का ब्रेकडाउन नहीं होता। और योग का जनक महर्षि पतंजलि। योग प्रदीप के रचयिता हैं श्री अरविंद। और मोरारजी योग, मोरारजी देसाई योग संस्थान कहाँ है? नई दिल्ली में। और वही पतंजलि योग संस्थान रुड़की में, उत्तराखंड। आपको ये याद रखना। ऊंची कूद के मामले में कौन सा सिद्धांत काम करता है? ऊंची कूद के मामले में कौन सा सिद्धांत काम करता है? यूज एंड अनयूज का, डिसयूज का, संवेगों के स्थानांतरण का, क्रिया की प्रतिक्रिया का, ऊर्ध्वाधर प्रोजेक्शन का, प्रक्षेपण का। प्रक्षेपण होता है किसी चीज़ को भाई फेंकना, फेंकना कितने डिग्री पर होना चाहिए, ज़्यादा दूर जाए पैंतालीस डिग्री पर। और जब हम जो किसी चीज़ को फेंकते हैं उसके द्वारा जो रास्ता तय किया गया उसे पैराबोला कहते हैं। क्रिया की प्रतिक्रिया क्या है भाई? ये न्यूटन का थर्ड लॉ है। हम किसी चीज़ को जितने संवेग से किसी उसको फेंकते हैं वो वापस उतना ही हमें धकेलती है। तो भाई इसका जो राइट आंसर है वो है संवेगों के स्थानांतरण का। आपको ये याद रखना है, ट्रांसफर ऑफ मूवमेंट का। संवेगों के स्थानांतरण का हिंदी में गलत है भाई, इंग्लिश में पढ़ो ट्रांसफर ऑफ मोमेंटम। मोमेंटम का ही ट्रांसफर का आपको कई बार बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जैसे भाई हिंदी में गलत दे देता है एग्जामिनर, भाई दे रखा है, इसलिए आपको दिक्कत ना हो। और एक, एक बात आपको हमेशा याद रखनी है, इंग्लिश वर्जन ही ऑलवेज राइट माना जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों।
शिक्षा के अंत संस्था की, यानी कि आप अब भी ये देखो भाई कितना मुश्किल वर्ड दिया, अंत संस्था की प्रतियोगिताएँ अत्यंत उपयुक्त हैं। अंत संस्था की पढ़ा आपने नहीं आया समझ में, आप एक बार इंट्राम्यूरल पढ़ लोगे, इंट्राम्यूरल पढ़ते ही आपको समझ में आ जाएगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, आप जो परीक्षा आपकी उसमें इंग्लिश वर्जन जरूर, जिस भी क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा भी डाउट हो उसे जरूर पढ़ा करो। जैसे भाई एशियाई खेलों का जो आदर्श वाक्य हमेशा आगे की ओर है, लेकिन वो एवर फॉरवर्ड नहीं है, एवर ऑनवर्ड इंग्लिश में वो ही राइट माना जाता है। तो इंट्राम्यूरल प्रतियोगिता किसके लिए उपयुक्त है? विद्यालय के लिए हैं भाई, कॉलेज के लिए भी हैं, विश्वविद्यालय के लिए भी। सभी सत्रों पर ये कराई जाती है। ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। और इंट्राम्यूरल में जो हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन है वो इसका खेल, उसका जो कमेटी होती है उसका अध्यक्ष होता है। आगे चलते हैं भाई। निम्नलिखित में से किसको निःशुल्क प्ले के सबसे बड़े अवसरों की आवश्यकता? भाई फ्री में जो खेल होते हैं उनके किसको आवश्यकता है? पूरा किर-, पूर्व किशोरावस्था के बच्चे, छोटे बच्चे, बूढ़े लोग, महिलाएँ। तो भाई जो निःशुल्क प्ले है उसकी सबसे बड़ी आवश्यकता छोटे बच्चों को होती है। इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। जिम्नास्टिक में फ्लोर अक्सर साइज के लिए कितना एरिया होना चाहिए? जो जिम्नास्टिक का जनक है वो कौन है भाई? Frederick Ludwig John. और भाई जर्मन जिम्नास्टिक के पितामह हैं, जो ग्रैंडफादर ऑफ जिम्नास्टिक भी बोलते हैं जिन्हें, वो हैं क्रिस्टोफर गट्समैन। और जिम्नास्टिक का जनक जर्मनी है और सभी खेलों की जननी जिम्नास्टिक को कहा जाता है। खेलों की रानी एथलेटिक्स है और सभी जो खेलों की जननी है वो है जिम्नास्टिक। तो भाई फ्लोर एक्सरसाइज का एरिया दस गुणा दस, बारह गुणा बारह, पंद्रह गुणा पंद्रह, सोलह गुणा सोलह। रिदमिक एक्सर रिदमिक जिम्नास्टिक का जो वो है एरिया वो है तेरह गुणा तेरह और फ्लोर जिम्नास्टिक का बारह गुणा बारह, आपको ये याद रखना। और कुश्ती का जो मैट है, कुश्ती का रेसलिंग मैट का जो एरिया है वो भी बारह गुणा बारह है। इसके अंदर एक जोन होता है जिसका डायामीटर बाहर से मापने पर दोनों तरफ से नौ मीटर है और अंदर से सात है, आपको ये याद रखना। आगे चलते हैं भाई।
ट्रैम्पोलिन शब्दावली भी जिम्नास्टिक से है। एक चेक लिस्ट की तुलना अक्सर की जाती है गृहिणी की खरीदी लिस्ट से, स्टोर कीपर के लेजर से, प्रश्नावली में रखे गए प्रश्नों की सूची से, एक ऑफिस की फाइलों की इन्वेंट्री से। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है dsssb में और UPLT grade में भी ये क्वेश्चन आया है। तो इसकी, इसका जो राइट आंसर एक चेक लिस्ट की तुलना किससे की जाती है? एक गृहिणी की खरीदी लिस्ट से। आप जाते हैं जैसे भाई हमारी जो घर में महिलाएं हैं वो कोई चीज़ लेने जाती हैं तो लिस्ट बना कर ले जाती हैं और उसको जैसे टिक करती चली जाती हैं, ये भी ले लिया, ये भी ले लिया, ये भी ले लिया। तो चेक लिस्ट की तुलना गृहिणी की खरीदी लिस्ट से की जाती है। आगे चलते हैं दोस्तों। चाय, कॉफ़ी, कोला पेय, डाइट्स पिल आदि में पाए जाने वाला प्रसिद्ध उत्तेजक ड्रग है। भाई कॉफ़ी भी अगर आप दो तीन से ज़्यादा पियोगे तो वो भी पॉजिटिव आएगा आपका टेस्ट, उसकी भी एक लिमिट है। पॉजिटिव आप किस में मिलोगे, जो डोपिंग टेस्ट में पॉजिटिव मिलोगे। कॉफ़ी का जो उत्पादक है सबसे बड़ा देश ब्राज़ील है और चाय का उत्पादक भारत है। तो इसमें कौन सा पदार्थ पाया जाता है? कैफीन, कोकीन, कोको, कोक। उत्तेजक जो उत्तेजना बढ़ाए, कॉफ़ी में कोको तो पर लेकिन जो उत्तेजना बढ़ाता वो है कैफीन। भाई एक बार मैंने भी एक दो बार कैफीन का जो यूज़ किया है कि भी वार्म अप होने के लिए कैफीन का जो कैप्सूल मैंने एक दो बार हमारे कंपटीशन के अंदर लिया था, लेकिन उससे अच्छा आप एक दो कॉफ़ी पी लीजिए, उसका कोई इतना खास वो नहीं है और हद से ज़्यादा हमें कैफीन भी नहीं लेना चाहिए, उससे आपको नींद आने की समस्या हो सकती है। तो दोस्तों हमारी यह क्वेश्चन सीरीज यहीं समाप्त होती है। बेल आइकन को दबा दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ताकि आपको आने वाली वीडियो मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।